अस्सलाम वालेकुम, my name is Arman Hasan, I am a professional makeup artist and hair stylist. और आज हम करने जा रहे हैं, जैसे कि आप लोग थंबनेल में देख चुके हैं कि bridal hair do जो कि kashees से इंस्पायर्ड है और बड़ी ही ईजी टेक्निक के साथ जो है हम आपके साथ इस hairstyle को शेयर करेंगे। So let's get started. सबसे पहले जो है हम लोग अपनी जो है जो मॉडल हैं उनकी सेंटर पार्टिंग कर लेंगे। सेंटर पार्टिंग करने के बाद अच्छा यहाँ पे जो चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है, यहाँ पे मैं आपको बीइंग अ टीचर एक चीज़ क्लियर कर दूँ कि बेसिकली जो क्रिम्पिंग होती है वो टू टाइप्स की है। एक इसमें मैक्रो में आ जाती है और एक जो है माइक्रो में आएगी, ठीक है। जो आपने हमेशा, अगर आप चाहते हो कि आपके बालों में वॉल्यूम भी आए, hairstyle के अंदर वॉल्यूम भी आए, लेकिन जो बाल है वो ज़्यादा फटा फटा लुक ना दे, ठीक है, तो आपने हमेशा माइक्रो वाली उसमें वो करनी है, क्या कहते हैं उसको, क्रिम्पिंग करनी है, आपने ज़्यादा चौड़ी वाली नहीं करनी। उसके बाद क्राउन एरिया में जिस तरीके से हम रबर बैंड डाल के बैक होम करते हैं, अभी हमने उसका सिर्फ एरिया डिसाइड किया, पोनी डाल के लाइक सेक्शन अलग कर लिया। उसके बाद अभी आप ये गौर से देखिएगा कि मैं बैक पे किस तरीके से एक बन का जो है एक इल्यूजन क्रिएट करूँगा, because हमें जो है वॉल्यूम भी देना है। पैडिंग अभी आप देख सकते हो जिस तरीके से हमने लेफ्ट पे किया सेम उसी तरीके से हम लोग राइट पे करेंगे। इस तरीके से आपने पैडिंग को रोल करते हुए फिक्स करना है और जूड़ा पिन की हेल्प के साथ हम इसको लॉक करवाएंगे, ठीक है। अच्छा, ये जो राइट वाली साइड है बेसिकली इसको थोड़ा सा ऊपर रखने का पर्पज़ ये था कि समटाइम जब ब्राइड्स के वो रेड रोजेस ऐड करते हैं तो हम इसी के नीचे जो है जो थोड़ी बहुत जगह हम छोड़ेंगे उसके अंदर जो है हम लोग अब रेड वाले जो फ्लावर्स होते हैं या जो बेबी ब्रेड्स होते हैं ब्राइड को लगते हैं जो, हम लोग उसको लगाएंगे, ठीक है। अभी हम लोग इस, इस तरीके से इसको जो है पिंस की हेल्प के साथ सिक्योर करेंगे और स्प्रे हेयर स्प्रे कर देंगे, ठीक है। हेयर स्प्रे करने से भी आपको पता है कि जो थोड़े बहुत बेबी हेयर्स ऊपर से हो रहे होते हैं, जो रफ लुक दे रहे होते हैं, वो भी नीट हो जाते हैं, ठीक है। बाकी ये जो सेंटर सेंटर वाला जिस तरीके से भी हमने राइट पे किया था सेम वैसे ही जो है हम लोग लेफ्ट वाला भी जो एरिया है उसको भी जो है ये जो हमने पैडिंग लगाई है जो वॉल्यूम देने के लिए, हम लोग उसको नीट कर लेंगे और पिंस के साथ उसको सिक्योर कर देंगे। जो नेप एरिया है वो बहुत ज़्यादा नीट होना चाहिए, ऑल्दो अभी भी नीट लग रहा है लेफ्ट साइड से भी, और लेकिन राइट साइड से थोड़ा सा है। अभी वो हेयर स्प्रे से करके अभी हम लोग जब उसको करेंगे तो वो नीट लुक अभी आपके सामने आ जाएगी कि कितना खूबसूरत लुक वो आ रहा है। अच्छा, उसमें ये भी है कि आप एक होता है स्प्रे हो बालों को होल्ड करवाने वाला, एक्स्ट्रा होल्ड वाला, और एक होता है शाइनिंग स्प्रे, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि आपका जो hairstyle है उसके अंदर शाइन भी आए तो आप लोग वो भी यूज़ कर सकते हो, और आप वो डिफरेंट ब्रांड्स का यूज़ कर सकते हो, लोलैन का भी कर सकते हो, श्वार्ज़कॉफ का भी कर सकते हो आप, तो वो टोटली अप टू you, ठीक है। उसके बाद ये जो एक्स्ट्रा हेयर्स थे उसको हम लोगों ने जो था ट्विस्ट करते हुए जो है, because आपको पता है ब्राइड के सच यहाँ पे नज़र नहीं आना, तो आप लोग सिर्फ एक इल्यूजन से क्रिएट कर दो कि आपने एक बार में क्रिएटिविटी की हुई है। अभी हम लोगों ने जो वही पैडिंग क्राउन एरिया पे जो बनाई थी, जो पोनी डाली थी, उसके ऊपर हम लोग अब इस तरीके से स्टफिंग लगाएंगे और स्टफिंग को भी जो हम जूडो पिन की हेल्प के साथ उसको लॉक करेंगे और लॉक करने के बाद वही जो पोनी वाले बाल हैं इसके ऊपर पीछे वाली साइड पे दोबारा फेंकेंगे और एक परफेक्ट जो हमारा बैक होम है क्रिएट हो जाएगी। लेकिन उसके लिए मेरे रूट्स में जो है थोड़ी सी टीजिंग करनी पड़ेगी ताकि ये जो शेप है वो ख़राब ना हो और पूरे के पूरे हेड के ऊपर जो है वो इवनली जो है बालों की एप्लीकेशन हो जाए, और एप्लीकेशन कह रहा हूँ थोड़ी स्प्रेडिंग हो जाए। नीट करते रहे हुए आपने जाना, ठीक है। अभी आपको थोड़ा बहुत अगर लगेगा उसको हम लोग ये देखिए स्प्रेडिंग कर देंगे उसकी बैक होम वाले उस बालों की, हेयर स्प्रे के साथ इसको नीट करेंगे।
और उसके बाद इसको बहुत ही ज़्यादा हल्के हाथ के साथ आपने करना है, ठीक है। अगर आपने थोड़ा बहुत भी अपना ये हाथ वो सही तरीके से नहीं किया, अभी आप देखें कि वो कितना खूबसूरत और नीट तरीन जो है वो एक बैक जो है, जो कि दुपट्टा सेटने के लिए हम लोगों ने पफ क्रिएट करना होता है, वो कितनी खूबसूरत लुक हमें दे रहा है। इसको नीट करेंगे। ये जो बैक वाली वो हमने वो पफ क्रिएट किया, उसको भी जो है हम with the help of जूड़ा पिन इसको सिक्योर कर देंगे। और अब आती है बारी फ्रंट की। अच्छा, यहाँ पे अभी तो खैर ये कोई रियल ब्राइड तो नहीं थी, इसलिए हमारे पास थी ज्वेलरी की है ही नहीं थी। अगर हमारे पास ज्वेलरी होती तो इस स्टेज पे हम लोग सबसे पहले इनकी जो है उसको बिंदिया को सेट करते हैं सेंटर पार्टिंग करने के बाद। उसके बाद हम लोग साइड पार्टिंग करके तो फिर हम लोग अपने नेक्स्ट प्रोसीजर वाली साइड पे भरते, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे भी जो जो हम लोग साइड पार्टिंग कर रहे हैं, सबसे पहले आप लोगों ने ये चीज़ मिडल में देख के ऑब्जर्व करनी है कि जो आपकी ब्राइड है या जो मॉडल है उसको जो वो साइड है, चाहे वो राइट है चाहे लेफ्ट है, तो कौन सी साइड पे जो उसको hairstyle कॉम्प्लीमेंट कर रहा है, तो आपने हमेशा उसी साइड को डिसाइड करते हुए करना है, ठीक है। अब ये जो दूसरी वाली साइड है उस पर भी हम लोग छोटी सी जो है पैडिंग लगाएंगे, ठीक है। बेसिकली जो हमारी फ्रंट की लेयरिंग होनी है वो सारी की सारी इसी के ऊपर लॉक होनी है, ठीक है। अब इस तरीके से हम लोग पकड़ के इसको एक सेक्शन लेंगे और उसी सेक्शन को नीट करते हुए हेयर स्प्रे करेंगे। बाल जो है, अभी आप एक चीज़ यहाँ पे जो मज़े की है वो ये कि मैंने पूरे के पूरे hairstyle में सिर्फ और सिर्फ फ्रंट के कर्ल्स करने के अलावा, ठीक है, मैंने कोई भी जो इलेक्ट्रॉनिक वो जो हमारे इक्विपमेंट्स होते हैं मैंने वो कोई भी यूज़ नहीं किया, चाहे वो स्ट्रेटनर है चाहे वो वो है कर्लर है। अब सिर्फ और सिर्फ क्रिम्पिंग हुई है स्टार्ट में, और उसके बाद लेयरिंग के लिए भी जो है हम लोग फिंगर की ही हेल्प करते हैं, फिंगर के साथ ही जो है <clears throat> उसको एक शेप देते हुए लेयर्स का नीट करते जाएंगे और फाइन पिन के साथ उसको सिक्योर करते जाएंगे, ठीक है। अभी थोड़ी सी आपको रफ लग रही होंगी, लेकिन एट के जब हम उसको हेयर स्प्रे करके प्रॉपर ये जो बेबी हेयर्स थोड़े पर, because आपको पता है जिनके जो बेबी हेयर्स होते हैं वो जब क्रिम्पिंग भी होती है तो वो अलग के अलग ही रहते हैं, उसको हम लोग जब सिक्योर करवाएंगे तो वो बड़ी ही ज़्यादा नीट लुक देने लग जाएगा। इस तरीके से आपने पूरा का पूरा एक सेक्शन पकड़ना है, बहुत ज़्यादा थिक सेक्शन आपने नहीं लेना, बारीक सा सेक्शन लेना है और उसको इस तरीके से आपने फिंगर के साथ शेप देते हुए लेयर्स की उसको सिक्योर करते जाना है with the help of five pin fine pin. अब बेसिकली ये जो पीछे हम लोगों ने वो एक शेप बनाई थी उससे हमारे कलें कि एक तो हेड को भी शेप मिल रही है, दूसरा उसी के अंदर जो पैडिंग हमने लगाई है उसके अंदर हमारी ये जो लेयर्स है वो सारी की सारी हम लोग उसको फिक्स करवा रहे हैं फाइन पिन की हेल्प के साथ। और इस तरीके से हम हाथों के साथ उन लेयर्स को थोड़ा थोड़ा उसमें गैप करके हम लोग इन्हेंस करवा देंगे। अच्छा, बेसिकली ये जो hairstyle है ना उसमें थोड़ा सा एक क्रिएटिविटी का एलिमेंट करके ना मैं प्रॉपर किसी ऐसे मॉडल के ऊपर आपको सिखाऊंगा जिनके बारे में प्रॉपर हाईलाइट्स हुई होंगी और आप खुद देखेंगे कि उनके ऊपर जो है वो इस इसी hairstyle की जो लुक है वो बड़ी कितनी खूब नीट आ रही होगी, खूबसूरत आ रही होगी, वो इन्हेंस भी हो रहा होगा। बेसिकली ये जो हमारी वो थी मॉडल थी उसकी रूट सारी आ गई थी, उसने डाई वगैरह यूज़ नहीं किया हुआ था। बेसिकली जो हाईलाइट्स भी हुई थी वो काफ़ी टाइम गुजरने के बाद वो जो कलर था वो नीचे वाली साइड पर चला गया हुआ था, इसलिए इनकी जो फ्रंट की लेयर्स हैं वो उतनी है सच इनहेंस नहीं हो रही जितनी हाईलाइट्स वाले उन पे हो रही हैं। जो हमारी फील्ड्स हैं वो इस चीज़ को अच्छे तरीके से समझते हैं। लेयर्स को नीट करेंगे, जो बेबी हेयर्स हैं उसको भी सिक्योर करते हुए इसको हेयर स्प्रे के साथ लॉक कर देंगे। अब बारी आ गई दूसरी साइड की, ठीक है। दूसरी साइड पे अब यहाँ पे जो चीज़ समझने वाली वो ये कि जो हमारे कान के पास वाला सेक्शन है उसको हम लोगों ने एक ही सेक्शन बना के उसको हेयर स्प्रे करके एक हमने फेस को जो कि सामने से देखने में कॉम्प्लीमेंट करेगा, हमने उसका एक इल्यूजन क्रिएट करना है, ठीक है। और सेम उसी तरीके से आपने पूरे के पूरे सेक्शन को करना है। अगर आपने सिर्फ रूट्स में हेयर स्प्रे किया तो बैक से आपकी कभी भी नीट लुक नहीं आएगी, ठीक है, और गैप भी आएगा सामने से देखने में। और ये जो आपको पता है जो फ्रीजीनेस होती है क्रिम्पिंग की, ठीक है, वो सारी की सारी उनके फेस के आउटलाइन के ऊपर ही रहेगी तो वो उसको कॉम्प्लीमेंट नहीं करेगी। सेक्शन बहुत ज़्यादा नीट लेना आपने, ठीक है। अब हमने पहला एक सेक्शन लिया था, अब इसको हम दो सेक्शन में डिवाइड करेंगे, ठीक है, और सेम उसी तरीके से सेम उसी टेक्निक के साथ इसको ओवरलैप करेंगे हम लोग, ठीक है। बेसिकली ये जो आजकल वो एक सैलून है हनी एंड पोमी सैलून की hairstyle बड़ी अच्छी वो चल रही है, काशी के इंस्पायर्ड होकर वो लोग करते हैं। अनमोल एक सैलून है उनकी चलती है। बेसिकली हम लोग तो खैर जो जिनका काम अच्छा है हम तो उनको खैर कॉम्प्लीमेंट करते हैं, हम खैर प्रोफेशनली जेलसी को ऊपर इतना वो नहीं करते। और उनके भी जो hairstyles है वो भी सेम इसी तरीके से वो क्रिएट कर रहे होते हैं। ओवरलैप करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने ये चीज़ एक चीज़ मैं भूल गया था लेकिन फिर मुझे याद आ गई थी कि बेसिकली जो मेरी मॉडल थी उनका फेस थोड़ा सा चबी था, ठीक है, तो मुझे फ्रंट की फ्लिक्स निकालनी ही निकालनी थी, तो इसीलिए अभी इस स्टेज पे तो अभी आप देखोगे कि मैं इसको सेट करने से पहले दोबारा जो है इनकी फ्रंट की जो है फ्लिक निकालूंगा। और अभी वो ऊपर वाला बेसिकली आप देख रहे हो कि उनकी थोड़ा सा जो है बोल्डनेस भी थी, गंजपन वाला भी थोड़ा सा एक वो था, बालजर टाइप वो सिस्टम था इनके बारे में। तो ऊपर वाले सेक्शन में भी आप देखोगे कि हम लोग जब सेम उसी तरीके से दो सेक्शन करेंगे, जैसे जैसे हम लोग ऊपर जाएंगे उसमें थोड़ी सी टीजिंग कर देंगे, ठीक है। टीजिंग करने के बाद सेम की सेम वही टेक्निक है, लेकिन जो टीजिंग है वो आपने फ्रंट से आपकी नज़र नहीं आ रही आनी चाहिए, ठीक है। और आपने सेम इसी सेक्शन को जो है एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप करते हुए जाना है। यहाँ पर जो है अभी हम लोग टीजिंग करने के बाद फ्रंट का जो सेक्शन होगा फ्रंट फेस के ऊपर ताकि फ्लिक्स आएँ, जो कि फेस को कॉन्टोर भी करे और बड़ा वो कवर कर लेती है ना, तो फिर फेस इतना ज़्यादा चौड़ा चौड़ा या मोटा चबी फेस नहीं लगता। स्प्रे करने के बाद नीट करेंगे, जितने भी बेबी हेयर्स हैं उन सबको आपने इकट्ठा एक मिला देना और उसके बाद हम लोग इसको फ्रंट वाली अभी वो लाइन एक निकालेंगे और उसके बाद उसको लॉक कर देंगे with the help of fine pin. अब ये देख रहे हैं वो थोड़े से जो बेबी हेयर्स हैं वो लुक सही नहीं आ रही थी, तो इस वजह से भी अब मैंने इस स्टेज पे आके इनकी फ्रंट की फ्लिक्स निकाली थी कि बेबी हेयर्स की वजह से उनका जो hairstyle है वो उसकी नीटनेस नहीं आ रही, तो इसलिए इस स्टेज पे आके थोड़ी सी एफर्ट करनी पड़ती है। बिकॉज बेसिकली जब हम हेयर स्प्रे भी कर देते हैं और सारा का सारा hairstyle हम कर भी हाथ से क्रिएट रहे हैं, और तो हो सही है जब हमारे हाथों में भी हेयर स्प्रे लगता है ना तो वो ज़रा बाल चिपक रहे होते हैं ना उसके हाथों के साथ, इस वजह से थोड़ी सी इशू आ रहा होता है। उसके बाद अभी हम लोग करके देख रहे हैं कि इनको ये चीज़ सूट कर रही है। अगर हमने ये चीज़ ऑब्जर्व किया था मिरर में देखे कि ये इनको बिल्कुल सूट कर रही है, इसीलिए हमने पहले उसको नीट करना, बेबी हेयर्स को क्या कहते हैं आपस में इनको कॉम कर देंगे। उसके बाद बैक वाली साइड पे जो है इनका एक पाफ क्रिएट करते हुए टीजिंग की एक इल्यूजन देंगे और नीट करने के बाद हम लोग इसको इकट्ठा फेस के ऊपर जो कॉम्प्लीमेंट कर रहा होगा उसको नीट करते हुए सेक्शन को फेस के ऊपर कॉम्प्लीमेंट करते हुए एक एफ्रो कोम की हेल्प लेंगे ताकि जो हमारी लेयर्स हैं वो प्रोमिनेंट हो जाएँ। और इसको हम लोग इसी जो बैक कोम है इसी के ऊपर करेंगे। इकट्ठा मैंने करके देखा था, उसमें इतना मज़ा नहीं आ रहा था। इसके बाद फिर मैंने कहा टीजिंग के बाद से नीचे से जो है उसके दो सेक्शन करके कॉम करने के बाद उसको प्रॉपर सिक्योर किया था। अभी आप देखेंगे कि कितनी नीट लुक आई थी उसके बाद इसके सेम इसी सेक्शन की सेम वही चीज़ बनेगी, लेकिन उसको हम लोग दो सेक्शन करके कर देंगे ताकि ये जितने भी बेबी हेयर्स वगैरह हैं वो सारे के सारे प्रॉपरली फिट बैठ जाएँ उसी की उस जो बालों की लेयर है हमारी उसी लेयर के साथ। कॉम करना पड़ता है। बेसिकली हाथ जो थे वो बहुत ज़्यादा चिपक रहे होते हैं हमारे बालों को, तो आप अगर आप आपका बाल हाथ चिपक जाता है जब बालों को, जब आप हाथ पीछे करते हो पूरी की पूरी जो लेयर है वो डिस्टर्ब हो जाती है, ठीक है। तो इसीलिए दो सेक्शन में करके इसको हमने होल्ड करवाया था। अब बारी आएगी फ्रंट की। तो फ्रंट पे भी अगर आप गौर से देखेंगे ना तो इनका जो फ्रंट पे थे बेबी हेयर वो भी बहुत ही ज़्यादा छोटे वाले थे, तो उस पर भी मैंने थोड़ी सी एक बैक का एक देते हुए वॉल्यूम देने के लिए, बिकॉज हम पीछे से हमने ज़रा वॉल्यूम दिया था, तो अगर हम आगे से करते फ्लैट तो वो बड़ा बुरा लगना था। किया था, दिया था वॉल्यूम, लेकिन बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी वॉल्यूम नहीं दिया था, उससे भी ज़रा और लुक आ जाती है। वो करने के बाद सेक्शन को नीट किया हमने, ठीक है, और सेम उसी तरीके से लेयरिंग को जो है इसको इन्हेंस करवा दिया यूँ। लेकिन इसको भी अगेन दो पार्ट्स में हम लोग लेके जाएंगे तो उसकी ही खूबसूरती ज़्यादा आएगी, जैसे भी अभी आपके सामने होगा ये। इसको भी हम लोग जो है थोड़ा सा फिंगर के साथ दोनों के दोनों लेयर्स को सेपरेटली जो है इन्हेंस करवा देंगे। और जो ऊपर वाली लेयर होगी उसको जो पीछे हमने लगाई थी ना उसके साथ से की और उसके नीचे उसको उठाएंगे थोड़ा सा भी देखिएगा आप, और फिर उसके नीचे मैं लाइक उसको छुपा दूंगा ताकि वो ये इतना इशू भी ना आए हमें कि वो मस वो हो रहा है, क्या कहते हैं उसको, फिक्सिंग में ऐसा इशू ना आए। थोड़ा सा वो करने के बाद मिरर में देखेंगे कि ये लेयर हमारी किस साइड पे हम लोग रख रहे हैं, तो इसको कॉम्प्लीमेंट कर रही है। और वो करने के बाद अब बारी आएगी इसको प्रॉपर लॉक करने की। बेसिकली अगर ये रियल ब्राइड होती तो मैं जिनकी फ्रंट की पूरी की पूरी हेयर लाइन है उस वहाँ पे जो हेयर फाइबर आता है, टॉपिक होता है, वो कलर ऐड ऑन करके मैं उसको थोड़ा सा कवर कर देता। बेसिकली अब ये रियल ब्राइड नहीं थी, एक वो वैसे ही कहने स्टूडेंट का डेमोन्स्ट्रेशन था, तो मैंने कहा आप लोगों के साथ भी शेयर करता चलूँ। अच्छा, अब ये जो प्रॉपर हमने फ्रंट पे लेयर किया है इसका हम लोग पीछे जो है आप लोग ट्विस्ट भी कर सकते हो, कर्ल करके भी सेट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे उसको ट्विस्टिंग के साथ एक फ्लावर की शेप देने का एक वो किया था, इल्यूजन क्रिएट किया था। अभी हम लोग जो भी हमारी लेयर्स हुई हैं बड़े हल्के हाथ के साथ, बिकॉज हमने उसको सारा का सारा जो है फाइन पिन की हेल्प के साथ ही सिक्योर किया है। हम उसको ज़्यादा खींच नहीं सकते, अगर हम ज़्यादा खींचेंगे तो हमारी जो फ्रंट की लेयर है वो सारी की सारी डिस्टर्ब हो जाएगी। तो हम उसको सिक्योर करते जाएंगे, छोटा मोटा भी जो बाल आएगा उसको सिक्योर करके फाइन पिन की हेल्प के साथ हेयर स्प्रे के साथ लॉक कर देंगे। और उसके बाद इसकी इनकी जो फ्रंट की लेयर्स भी आपके सामने आएंगी उसमें हम लोग बीड्स ऐड कर देंगे। अगर आप लोग रेड रोजेस भी ऐड करना चाहो, वो जो आपको पता पूरे के पूरे बंचेस लग रहे हैं ब्राइड्स के पीछे, जिन ब्राइड्स के लहंगे जो हैं दुपट्टे नेट के होते हैं उनका तो पीछे से पूरा का पूरा hairstyle नज़र आता है, तो आप इन्हीं उनके hairstyle में अगर ये hairstyle क्रिएट करके इसको प्रॉपर एक हैवी वाला ब्राइडल बंच उसको फ्लावर्स वाला लगाओगे तो उसकी भी बहुत ही खूबसूरत एक मॉडल लीड क्लास लुक आती है। और टेक्निक देखिए कितनी ईजी है कि इसमें किसी किस्म का कर्लर, स्ट्रेटनर या कोई उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती है आपको। सिर्फ और सिर्फ फ्रंट की जो वो फ्लिक्स हैं उसको मैं कर्ल करने के लिए सिर्फ कर्ल वो स्ट्रेटनर यूज़ करूँगा, लेकिन वो भी सिर्फ दो सेक्शन है, एक राइट पे और एक लेफ्ट पे। सिक्योर करते जाएंगे इसको। अब एक फ्लावर का इल्यूजन आ गया हमें। ये फ्रंट के भी हम लोग स्ट्रेट वो स्ट्रेटनर से इनकी जो फ्लिक्स हैं उनको कर रहे हैं स्ट्रेट, वो कर्ल कर रहे हैं, लूज़ कर्ल्स। सेम इसी तरीके से लेफ्ट साइड पे करेंगे। और अभी हमारे पास ज्वेलरी नहीं थी, अगर हमारे पास ज्वेलरी होती तो हम वो शेयर वो ऐड करके, लेकिन मैं अभी हमारी मेरी जो अभी जो आगे ब्राइडल बुकिंग्स है, मेरी कोई रिसेंट ब्राइड होगी तो उसके ऊपर मैं सेम यही hairstyle जो है आपको रियल ब्राइड के ऊपर क्रिएट करके तो मैं फिर आपको उस वक्त भी पूरा का पूरा ट्यूटोरियल दूंगा इंशाल्लाह। राइट साइड पे भी जो हमने वो सेक्शन छोड़ा था उसको भी जो है सेम कलर के साथ कर्ल करके हेयर स्प्रे के साथ करेंगे। अभी आप एक चीज़ नोट करें कि इनका जो हेयर लाइन है ना वो वहाँ पे बहुत ही, जैसे बोलते हैं ना हेयर सीडिंग लाइन हो रही होती है कि बाल बहुत कम हो रहे होते हैं, पतला होता है बाल, तो उनकी जो स्कैल्प है वो नज़र आ रहा होता है। तो बेसिकली अगर मेरे पास ये रियल ब्राइड होती तो मैं इनको हेयर फाइबर डाल के इनकी पूरी की पूरी जो वो बाल्डनेस है उसको कवर करता। तो ये थी हमारी फाइनल लुक। देखिए कितनी खूबसूरत लेयर्स हो रही हैं, एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप हो गए। कैसा लगा आपको कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।